हेलो स्टूडेंट, आज की वीडियो b.com प्रोग्राम और सेमेस्टर थ्री के स्टूडेंट के लिए है और ये भी सिर्फ और सिर्फ income tax के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन बच्चे पूछ रहे थे बार बार, उनको कुछ जानकारी देने के लिए बनाई गई है। तो चलिए देखते हैं आज income tax के अंदर हमें क्या क्या सीखना है और कितने सिलेबस है कितना नहीं है। मैं चैप्टर लिखता उससे बेटर मैंने क्या करा, सारा का सारा मैंने जो ऑफिशियली वेबसाइट पे कंटेंट है जो डीयू कहता है कि हम एग्जाम में ये पूछेंगे उसी से रिलेटेड मैंने सामने कंटेंट रखा हुआ है। सर हमारे पास पहले समझ लेते हैं कि है क्या और स्टडी कैसे करना है। तो एक तरीके से मैं स्टडी प्लान के ऊपर ही आ रहा हूं कि किस तरीके से आप स्टडी करेंगे इसको, ठीक है ना। ये सभी बच्चे देखते हैं वीडियो, जो बच्चे कहीं क्लासेस ले रहे हैं, चाहे यूट्यूब पे मुझसे पढ़ रहे हैं, चाहे मेरे पास ऑफलाइन में पढ़ रहे हैं, चाहे पेड में कहीं भी पढ़ रहे हो, सभी के लिए ये। तो सर सबसे मुद्दे की बात यहाँ पे देखी जाए तो हमारे जो चैप्टर्स हैं ना वो यूनिट वाइज डिवाइडेड हैं। ये पहले आपने समझना होगा। हमारे जितने भी चैप्टर है वो यूनिट वाइज डिवाइडेड है। Unit one, unit two, unit three, unit four, unit five. अब सर मैं देखो, मेरे अगर पर्सनल ओपिनियन पूछते हो तो मैं यूनिट को नहीं मानता जी, इतने चैप्टर है इसके बाद ये होने चाहिए, बात खत्म। लेकिन डीयू का एक अपना है कि भाई यूनिट के हिसाब से चलते हैं वो। यूनिट वन के अंदर क्या क्या हमें पढ़ना होता है, यूनिट वन के अंदर मैं टाइम भी बताऊंगा कितना टाइम आपको लगाना है। यूनिट वन के अंदर बेसिक कॉन्सेप्ट है, एग्रीकल्चर इनकम है, पर्सन, एसएससी और परमानेंट, यानी मैं बेसिक बेसिक चीजें बात करूं तो यूनिट वन के अंदर तीन चैप्टर हैं। एक बेसिक, यूनिट वन के अंदर तीन चैप्टर है सर, एक बेसिक और प्लस रेजिडेंशियल और प्लस एग्जेम्प्टेड। सर इसको करने में कितना समय लगना चाहिए? सर इसको करने में पांच दिन। और इसके बिना देखो एग्जेम्प्टेड इनकम तो एक बार को छोड़ सकते हो, लेकिन बेसिक कॉन्सेप्ट बिना किए हुए आप आगे बढ़ोगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा, क्योंकि SSC, previous year, assessment year, slab rate, new regime, old regime सब इसी में ही है। रेजिडेंशियल स्टेटस भी पढ़ना होगा क्योंकि आगे फिर डिडक्शन में आएगा इंडिविजुअल नॉन रेजिडेंस। तो सर एक रेजिडेंशियल स्टेटस और एक ये ये दोनों तो पढ़ना होगा। पांच दिन लगाइए और एग्जेम्प्टेड इनकम भी।
पहला यूनिट फिनिश्ड हो जाता है हमारा। सर दूसरा यूनिट सबसे मेन सैलरी, दूसरा income from house property. Sir ये यूनिट है ना आपके इम्तिहान में, एग्जाम में 25 नंबर का वेटेज प्ले करेगा, ये 25 नंबर का है। सर फर्स्ट यूनिट कितने का होगा? सर फर्स्ट यूनिट जो होगा वो होगा हमारा एक 6 नंबर का क्वेश्चन आता है और चार दस नंबर के आसपास का होगा ये। इसमें दो ही चैप्टर डाले हैं। सैलरी, सैलरी यूट्यूब पे चल रहा है और शायद मैंने 32 क्लासेस यूट्यूब पे अपलोड कर दी है सैलरी की, और भी क्लासेस पेंडिंग है, तो बहुत बड़ा चैप्टर है ये। सर कितना टाइम लगना चाहिए इसको करने में? तो सैलरी और एचपी को करने में, हालांकि देखो जो बच्चे मेरे से पढ़ रहे हैं, चाहे यूट्यूब पे पढ़ रहे हो, यूट्यूब पे तो देखो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि डेली बेसिस पे चैप्टर डालूं, कोई भी संडे हो मंडे हो मैं मिस ही नहीं कर रहा, मैं डाल रहा हूँ। लेकिन मैं क्या कर सकता हूँ, इतने बड़े बड़े चैप्टर हैं, तो जैसे जैसे वीडियो रिकॉर्ड होके कन्वर्ट होती जा रही है, मैं बोलता हूँ भैया फटाफट पहले सबसे पहले मैंने बोल रखा है कि income tax की वीडियो अपलोड करो, सिलेबस दिसंबर में एग्जाम है, बहुत सारा रहता है। हाँ, जो बच्चे लाइव में हैं उनका चैप्टर कैपिटल गेन मतलब कि सैलरी खत्म हो चुका है, हाउस प्रॉपर्टी भी उनका खत्म हो चुका है। यानी सर, और यहां पे आपको कितने दिन लगाना है, आपको अगर पूरा रिवाइज करते हो तो सर पंद्रह दिन में खत्म होना चाहिए। सर कैसी बातें कर रहे हो, पंद्रह दिन में तो आपने भी नहीं कराया। मैं टेंटेटिवली बोल रहा हूं, पढ़ने की बात कर रहा हूं मैं। आपके पास ज्यादा दिन नहीं बचे, सिर्फ पचास दिन बचे हैं मान के चलो, तो पंद्रह और दस पच्चीस दिन किस हिसाब से आपको स्ट्रेटेजी बनाना है। ये वो भी बच्चे भी तो होंगे ना जो कहीं और पढ़ रहे होंगे, उनको भी तो थोड़ी हेल्प मिलेगी। पंद्रह दिन इनफ टू इनफ है। पहले पंद्रह दिन में जल्दी से जल्दी खत्म करना है, उसके बाद दिन रिड्यूस होते जाएंगे। एक बार सिलेबस कर लिया तो फिर मैं बोलूंगा पांच दिन में भी हो सकता है। जिसने बिल्कुल नहीं पढ़ा, सैलरी अभी देख रहे हैं बत्तीस क्लासेस, सर पंद्रह दिन में खत्म करिए सैलरी और एचपी को बात खत्म। यूनिट थ्री के अंदर है पीजीबीपी और एक कैपिटल गेन और एक अदर सोर्स, ये तीन चैप्टर है। सर मैंने कैपिटल गेन करवा दिया है, अदर सोर्स मैंने करवा दिया है, और पीजीबीपी अभी नहीं हुआ है मेरे पास, जो अब स्टार्ट होगा पीजीबीपी। जो बच्चे कहीं और पढ़ रहे हैं उसके लिए ये यूनिट कितने दिन में खत्म होना चाहिए? इस यूनिट को खत्म होने में कम से कम 20 से 25 दिन लगेंगे। सर इतना आसान मत समझिए, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि income tax है और कंपलसरी सब्जेक्ट है। देखो डीयू के अंदर इजीली पास नहीं होने देंगे। आपको मैं बड़ा सिंपल से एग्जांपल दूं तो अभी जब डीयू के 100 साल पूरे हुए थे तो उन्होंने स्पेशल चांस निकाला था, जिसके अंदर स्पेशल चांस का मतलब पाँच साल के बाद आपको डीयू बाहर कर देता है, भगा देता है, बोलता है हम नहीं पढ़ा रहे तुम्हें, जाओ, या तो फर्स्ट ईयर से एडमिशन लो या तो हम नहीं पढ़ाएंगे। तो उसके अंदर सत्तर सत्तर साल, अस्सी अस्सी साल के एज के पर्सन एग्जाम देने गए थे डीयू में, उनको भी पास नहीं किया था। सोचो एटी ईयर वहां भी पास नहीं किया गया। तो भैया पढ़ना तो पड़ेगा। तो 20 से 25 दिन, तो टोटल हमारे हो गए सर 20 दिन, 35 दिन और 10, 45 दिन, बचे 50 दिन है। मैं ये जो डेज मैं आपको बता रहा हूं ये उसके अकॉर्डिंगली बता रहा हूं कि आप पूरा डिटेल में पढ़ रहे हैं अभी, अभी तो आपने स्टार्ट ही किया है उसके अकॉर्डिंग, तो इतने दिन में खत्म कर लो इसको। और प्रोग्राम का एग्जाम जैन के अंदर है तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम मिल जाएगा, मैं प्रोग्राम की बात करूं तो। यूनिट फोर में income person including assessable total income aggregate income, ये सारा, ये सर ये चैप्टर कितने दिन में होना चाहिए सर? ये चैप्टर, ये जो यूनिट है ये दो से तीन दिन, टू टू थ्री डेज बस, दैट्स इट। सर ये एग्जाम में कितने नंबर का सवाल आएगा सर? आ, छह नंबर और दस, सोलह नंबर और छह, ये बीस से इक्कीस नंबर का सवाल आएगा इसमें से। यानी सबसे बड़ा हमारा यूनिट नंबर टू ही है जो एग्जाम के वेटेज के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए। अब इसके बाद कंप्यूटेशन ऑफ इंडिविजुअल, इसमें से एग्जाम में बहुत रेयर पूछा जाता है टैक्स लाइबिलिटी। ये चैप्टर ना आप इसके अंदर से ई फाइलिंग रिटर्न को हटा दीजिए, बाकी ई फाइलिंग रिटर्न क्या है आपका कंप्यूटर बेस्ड है जिसके अंदर से बताते हैं, इसको हटा दीजिए। बाकी ये चैप्टर अगर आपने ये सारा कर लिया है तो इन्हीं सबको मिला के कुछ क्वेश्चंस यहां बनाए गए हैं टैक्स लाइबिलिटी के नाम से, उसको हमें करना है। तो यानी जिसके चार यूनिट खत्म हो जाते हैं ये चैप्टर सर वो दो से तीन दिन में कर सकते हैं। यानी कहने का मतलब सर यूनिट नंबर टू और यूनिट नंबर थ्री बहुत बड़ा चैप्टर है, इसके अंदर सबसे ज्यादा टाइम लगेगा। जिसने यूनिट वन टू थ्री कर लिया वो फिर income tax के अंदर पार लगा लिया उसने। तो टोटल पचास दिन है, तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। मेरे पास जितने बच्चे भी पढ़ रहे हैं उनका मैं कोशिश कर रहा हूं, देखो मैं तो पूरी मेहनत कर रहा हूं यूट्यूब के बच्चों के लिए कि भैया उनका सिलेबस खत्म कराया जाए। सैलरी चल रहा है, मैं बोल रहा हूं जल्दी से जल्दी रेगुलर डालो, और मेरी कोशिश अब है कि एक दिन में दो वीडियो भी मैं बना के डालने लग जाऊं। ऑफलाइन वाले बच्चे जो हैं या फिर जो बच्चे पेड एप्लीकेशन पे पढ़ रहे हैं उनका फर्स्ट यूनिट खत्म हो गया, सेकंड यूनिट भी खत्म होने वाला है, बस एक चैप्टर रह गया, उनका सिलेबस तो ट्रैक पे चल रहा है, फिर भी मैं उनका रेगुलर क्लास ले रहा हूँ दो घंटे की।
और मैं ये चाहता हूं कि भैया दस दिन पहले सिलेबस खत्म हो और अच्छे से आप एग्जाम में रिवाइज करके हो, यानी रेगुलर क्लास हो रही है उनकी एक तरीके से। तो सर ये सारी चीजें आपका प्रोविजन है, इस तरीके से पढ़ना है। तो एग्जाम के अंदर सर आप सबसे पहले नंबर वन पे यूनिट वन खत्म करिए सर, फिर आप यूनिट टू को खत्म करिए, फिर आप यूनिट थ्री को थोड़ा गैप देके फिर नंबर तीन पे इसको खत्म करिए, फिर नंबर चार को इसको खत्म करिए। तो ये था income tax का सिलेबस। जो बच्चे ये सोच रहे हैं कि लास्ट टाइम पे पढ़ लेंगे, कुछ भी नहीं पढ़ा जाएगा, लास्ट टाइम पे कुछ भी नहीं हो सकता, और ये आपके लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है, क्योंकि ये हर जगह आपका यूज होता है। अगर आप कॉमर्स से जुड़े रहोगे तो, वेदर आप एम कॉम करो, वेदर आप एम बी ए करो, कोई भी कुछ भी करो, तो टैक्सेशन जो है हमेशा काम आने वाला सब्जेक्ट है। तो बस मुझे आपको यही जानकारी देना था, इतना ही बताना था। होपफुली आपको हेल्प मिले, मिला होगा। और इसी के हिसाब से बाकी मैंने टेन ईयर, हमारा टेन ईयर है, टेन ईयर के अंदर भी मैंने पूरा कंटेंट अच्छे से करके और एक सिस्टमेटिक तरीके से करा हुआ है। टेन ईयर कौन सा है सर? शिवदास का टेन ईयर है, और शिवदास का टेन ईयर आप गूगल कर लीजिए, मिल जाएगा। वहाँ मेरी फोटो लगी है टेन ईयर के अंदर, वो अपडेटेड टेन ईयर है, वो आप उससे डिमांड करेंगे। नियर बाई शॉप कहीं भी दिल्ली में रहते हैं, एनसीआर में रहते हैं, कहीं भी जाइए और बोलिए कि मुझे शिवदास का टेन ईयर दे दीजिए, income tax का मिल जाएगा आपको। तो होपफुली आपको हेल्प मिली होगी। फिर से हम स्ट्रेटेजी लेके आएंगे और मैं कोशिश आप लोगों के लिए यही करूंगा। मेन मुद्दा था कि आप बच्चे डरे हुए हैं कि सर कितना सैलरी चलेगा, तो मैं कुछ नहीं कर सकता। देखो इतना बड़ा है, अब एक वीडियो की जगह मैं डेली सुबह शाम करके दो वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ आपके लिए, और उस हिसाब से आपका सिलेबस जल्दी से खत्म हो। आपको वीडियो अच्छा लगे, पसंद आए, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, अपने दोस्तों को शेयर करो, क्योंकि बच्चे, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो सब्सक्राइब भी नहीं करते और दोस्तों को बताते भी नहीं है। यूट्यूब पे सिलेबस पूरा होगा, लेकिन मैं ये नहीं बोल सकता कि सिलेबस पूरा कब होगा। हाँ, एग्जाम से पहले मैं जरूर करा दूंगा, लेकिन जो बच्चे हमारे पास पढ़ रहे हैं, ऑफलाइन के अंदर आ रहे हैं, उनका सिलेबस मैं उनसे थोड़ा दस दिन पहले करा पाऊंगा यूट्यूब पे, क्योंकि कन्वर्ट होता है फिर डलता है, क्योंकि मेरे पास इतनी बड़ी कोई स्टाफ टीम नहीं है कि सर, और इतना बड़ा कोई ऑर्गेनाइजेशन मैं लेके नहीं चल रहा कि सर मैं पास इसको मैंने बोला ये काम करो, इसको ये काम करो, कि उसको सैलरी देना पड़ता है और इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव। अभी देखो इनकम ज़्यादा है तो मैं सैलरी भी पेड करूंगा, तो इनकम इस लेवल का नहीं है कि मैं उसको सैलरी पेड कराऊं। सिंपल सी बात है सर, जब इनकम आएंगे तो खर्चे भी करेंगे आप लोगों के लिए। तो सीधी सी बात है, ये सारे सब्जेक्ट है, ये सारा चैप्टर है सिर्फ मैंने इसके लिए। साथ के साथ मैं और भी थियोरेटिकल नोट्स के लिए भी आपके लिए वीडियो लेके आऊंगा, जिसके अंदर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कंटेंट, सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दूंगा, पढ़ना आप नहीं होगा, उसका वीडियोस नहीं मिलेगा फुल चैप्टर का, क्योंकि मैं income tax में हूं पहले, मेरा सबसे बड़ी टेंशन है कि income tax आपको अच्छे से कराया जाए। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसी तरीके से।